अज हम बात करेंगे Central Bank of India के virtual debit card के virtual debit card से कोई भी परकार का payment बगएरा नहीं हो रहा है online से लेकिन इस card से आप लोग mobile banking activate कर सकते हो मैंने इस card के number से mobile banking जब activate किया तो इस card का number जो है वो लिलिया गया देखिए इस card से payment भी होगा और UPI pin भी बनेगा लेकिन उसके लिए आपको time देना परेगा minimum आपको अभी exact time नहीं बोला जाएगा कि तीन मन्त देना है या छे मन्त देना है या एक साल देना है क्योंकि इस card को launch किया हुए काफी दिन हो गए दो दिन मन्त हो गए है लेकिन इस card से किसी भी परकार की payments वगेरा नहीं हो रही है लेकिन login करते हो तो login आपका successfully हो जाएगा और साथी साथ इस card से UPI pin वगेरा बनेगा लेकिन अभी नहीं बनेगा क्योंकि इसमें ATM pin क्या बसकत 1000 तक क्या है लेकिन इस card से जब payment करते हैं तो payment dislined by bank लिखा आता है यानि कि bank नहीं payment को dislined करते है अब यह किस कारण हो रहा है कि हो सकता है मेरी प्यास physical debit card है तो हो सकता है दो card एक ही account से link होने के कारण क्योंकि physical debit card और virtual debit card के number दोनों अलग-अलग होते हैं लेकिन एक ही account से link है इसलिए यह error भी हो सकता है कि एक account से दो ATM card से access आ रहा है कि money debit करेंगा और money जो account से ऐसा ही नहीं करता है काफी square system होता है तो इसलिए हो सकता है आपका अगर physical debit card बंद किजे मैं next video में लाओंगा कि अपने physical debit card को बंद करके virtual debit card के number से जो है ऐसे किसी में भी add करूंगा phone पे wallet य या नहीं money transfer के लिए अगर virtual card को activate रखा जाए हो सकता है transaction हो लेकिन अभी फिलाल इसमें new update की जरुवत है क्योंकि जब तक new update नहीं आता है ATM pin नहीं बनता है तब तक जो है इस card का कोई भी उपयोग नहीं है सिर्फ एक ही अभी use कर सकते है mobile backing activate कर सकते हैं इस card के जड़िए I hope आपकी छोटी से information अचलिगी वीडियो चलिगी वीडियो को like किजिगा दोस्तों किसार किजिगा channel को subscribe कर लिजिगा thank you so much मिलते आपकी सागले information